Hello everyone, welcome back to my channel. इस वीडियो में हम multiplication के टू डिजिट के क्वेश्चंस देखेंगे कि टू डिजिट में अगर नीचे टू डिजिट दी हुई है तो हम उन क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन में दिया हुआ है हमें 145 के मल्टीप्लाई करनी है 16 से, तो इनको इसको कैसे करेंगे? पहले अगर हमें 16 का टेबल आता है तब तो हम डायरेक्ट पढ़ सकते हैं, लेकिन अगर हमें 16 का टेबल नहीं आता, जैसे यहाँ पे आगे 21 दिया है तो बहुत से लोगों को 21 का टेबल नहीं आएगा, तो उन्हें कैसे सॉल्व करेंगे? चलिए ये देखते हैं। यहाँ 16 है तो 16 की मल्टीप्लाई पहले वंस प्लेस के नंबर से, फिर टेंस प्लेस से और उसके बाद हंड्रेड वाली प्लेस से सिक्स की मल्टीप्लाई करते हैं। सिक्स की मल्टीप्लाई अगर हमने फाइव से करी तो कितना हो गया? सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, थ्री कैरी, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर और थ्री ऐड करेंगे तो twenty seven, two carry, six one ज़ा सिक्स और टू एट। ये तो हमने सिक्स से मल्टीप्लाई कर ली। अब इसके बाद हम नीचे एक वंस प्लेस के नीचे क्रॉस लगाएंगे, मीन्स हमें यहाँ पे कोई नंबर नहीं राइट करना है। अब वन की मल्टीप्लाई करते हैं, वन फाइव ज़ा फाइव, वन फोर ज़ा फोर एंड वन वन ज़ा वन। जैसे हमने सिक्स की करी थी वैसे ही हमने पहले वंस प्लेस से, फिर टेंस प्लेस से और फिर हंड्रेड प्लेस से मल्टीप्लाई कर ली। अब इसे ऐड कर लेते हैं, ज़ीरो फाइव और सेवन ट्वेल्व, वन कैरी, एट और वन नाइन, नाइन में फोर ऐड करेंगे तो आएगा थर्टीन का थ्री, यहाँ पे वन कैरी। अब यहाँ ऊपर तो कोई डिजिट नहीं है तो हम डायरेक्ट इस वाले नंबर में इसे ऐड कर लेते हैं, वन और ये वन टू, तो ये आ गया हमारा आंसर। नेक्स्ट करते हैं सेम, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव वन सिक्स ज़ा सिक्स, वन टू ज़ा टू, फिर नीचे वाले नंबर पे क्रॉस, फिर टू से मल्टीप्लाई, टू फाइव ज़ा टेन, टेन और वन कैरी। जैसे हम एडिशन में कैरी करते थे उसी तरह से हम इसमें भी कैरी लेंगे। टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व और वन थर्टीन, फिर वन बचा, सिक्स टू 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 ज़ा फोर और वन फाइव, फाइव के नीचे क्रॉस लगा है मतलब फाइव, सिक्स और ज़ीरो को ऐड करेंगे सिक्स, टू और थ्री को ऐड किया फाइव, और यहाँ पे फाइव के ऊपर कुछ नहीं है तो फाइव। ये हो गया हमारा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव का फाइव और फोर कैरी, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और फोर ऐड करेंगे तो नाइनटीन, वन कैरी, फाइव वन ज़ा फाइव और वन सिक्स, मल्टीप्लाई का ये क्रॉस का साइन, नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन वन थ्री ज़ा थ्री, वन वन ज़ा वन। अब इसे ऐड कर लेते हैं। फाइव वन ज़ा फाइव, नाइन और नाइन को ऐड किया तो कितना आ गया एटीन, वन कैरी, नाइन और ऊपर वाला वन टेन और थ्री ऐड करेंगे तो नाइन, ये थ्री सिक्स और थ्री को ऐड किया तो नाइन और वन टेन, फिर ऊपर वन कैरी लग गया और टू, ये हो गया हमारा आंसर। नेक्स्ट करते हैं। सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, टू कैरी, सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट और टू फोर्टी नाइन और फिफ्टी फाइव कैरी, सिक्स वन ज़ा सिक्स और फाइव इलेवन, मल्टीप्लाई का साइन, क्रॉस का साइन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, वन कैरी, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर और वन ट्वेंटी फाइव, फिर टू कैरी, थ्री वन ज़ा थ्री और ऊपर वाले टू को ऐड करेंगे तो फाइव, इसे ऐड कर लेते हैं। फोर के नीचे क्रॉस है तो यहाँ पे फोर आ जाएगा, ज़ीरो में टू ऐड करेंगे तो टू, सिक्स में वन ऐड किया, फाइव में वन ऐड किया सिक्स, यहाँ पे भी फाइव में वन ऐड किया सिक्स, ये हो गया आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन हमें रो में दे रखे हैं, इन्हें पहले हम क्या करेंगे, कॉलम में अरेंज करेंगे, क्योंकि हम इसकी डायरेक्ट मल्टीप्लाई ऐसे नहीं कर सकते, तो हम इसे पहले अरेंज कर लेते हैं कॉलम में और इसके बाद इसकी मल्टीप्लाई करेंगे। फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, टू कैरी, यहाँ पे कितना लगा था टू कैरी, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और ऊपर वाला टू ऐड किया तो कितना हो जाएगा सिक्सटीन, सेवनटीन, यहाँ गया सेवनटीन, फिर लगा वन कैरी, फाइव थ्री ज़ा थर्टी और वन ऐड किया हमने तो थर्टी वन, यहाँ मल्टीप्लाई ये क्रॉस का साइन लगाया, फोर वन ज़ा फोर, वन थ्री ज़ा थ्री, वन सिक्स ज़ा सिक्स, अब इसे ऐड कर लेते हैं। ज़ीरो, सेवन और फोर को ऐड किया हमने तो कितना हो गया इलेवन, वन, यहाँ पे फिर वन कैरी है, थ्री वन फोर और ऊपर वाला वन फाइव, सिक्स और थ्री नाइन, ये हमारा आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन भी करते हैं ऐसे ही।
Three two seven two multiply by twenty six, hundred ten ones और यहाँ पे ये थाउजेंड। सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, वन कैरी लगा, सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू और वन फोर्टी थ्री, फोर कैरी है, सिक्स थ्री ज़ा एटीन और एटीन में फोर ऐड करेंगे तो ट्वेंटी टू, मल्टीप्लाई का साइन लगाएंगे, ये क्रॉस का साइन, सॉरी, टू टू ज़ा फोर, टू सेवन ज़ा फोर्टीन और वन कैरी, टू थ्री ज़ा सिक्स और सिक्स में वन ऐड करेंगे तो सेवन। अब इसे ऐड कर लेते हैं, टू के नीचे क्रॉस है तो कुछ यहाँ पे टू ही आ जाएगा। फोर और थ्री को ऐड किया तो सेवन, फोर और टू को ऐड किया तो सिक्स, सेवन और टू को ऐड करेंगे तो नाइन। ये हो गया हमारा आंसर। आई होप आप लोगों को ये समझ में आए होंगे क्वेश्चंस। Thank you.